देश में 18वीं लोकसभा चुनाव 2024 की तारीखों का ऐलान हो चुका है। पाँच सीटों पर सात चरणों में मतदान होना है। चार जून को परिणाम सामने आएंगे। पहले चरण की नामांकन प्रक्रिया प्रारंभ हो चुकी है। ऐसे में नक्षत्रों को ध्यान में रखते हुए शुभ मुहूर्त में प्रत्याशी नामांकन पत्र दाखिल करते हैं तो चुनाव में निश्चित ही जीत के प्रबल योग बनेंगे। Madhya Pradesh के खरगोन के निवासी ज्योतिष विद्या में गोल्ड मेडलिस्ट ज्योतिषाचार्य पंडित डॉक्टर बसंत सोनी ने local18 को बताया है कि चुनाव के दौरान प्रत्याशी लाभ के अमृत और चल के मुहूर्त में फॉर्म भरते हैं, लेकिन नक्षत्रों का ध्यान रखना भी बेहद जरूरी है। अच्छे नक्षत्र में शुभ मुहूर्त में फॉर्म भरा जाए तो जीत पक्की हो जाती है। पहले चरण में कौन से वो शुभ मुहूर्त है जिस दिन नामांकन दाखिल किया जा सकता है, चलिए जानते हैं।
प्रथम चरण का चुनाव का वोटिंग का दिन 19 अप्रैल आ रहा है। उस समय 20 मार्च से 27 मार्च के बीच में फार्म भरने का समय निर्धारित लोकसभा चुनाव के अंदर निर्वाचन आयोग द्वारा तय किया हुआ है। उसमें हम शुभ समय के बारे में बात करेंगे। 26 मार्च 2024 मंगलवार हस्त नक्षत्र में फार्म भरने में विजय श्री प्राप्त करने के प्रबल योग बनते हैं। इसी प्रकार 27 मार्च बुधवार चित्रा नक्षत्र भी बहुत शुभ समय आ रहा है। प्रथम चरण में इन दो दिनों में यदि फार्म भरते हैं तो प्रत्याशी को काफ़ी कुछ हद तक आध्यात्मिक लाभ मिलेगा और जिसका वो लाभ उठाएगा। फार्म भरने के पूर्व प्रत्याशी को कलावा प्लस प्रस्तावक और समर्थन करने वाले दो जो अपने रहेंगे उनको भी तिलक लगा के मीठा खिला के अपने घर की बहू छोटी बच्ची से तिलक लगवाना चाहिए।
वे बताते हैं कि नामांकन दाखिल करने से पहले घर की किसी छोटी बच्ची के हाथों तिलक जरूर लगवाएं। इसके साथ ही हाथों में कलावा बांधें। जिस शहर में रहते हैं वहां के प्रमुख देवी देवता के दर्शन करें। कुल देवी देवता और घर के बुजुर्गों का आशीर्वाद लेकर ही नामांकन पत्र दाखिल करने के लिए घर से निकले। local18 के लिए खरगोन से दीपक पांडे की रिपोर्ट।